एक्चुअली डीलर से जो मेरे को मैट मिले थे वो सिर्फ ये जो जहाँ तक ये बाउंड्री दिख रही है सिर्फ यहीं तक थे। हेलो दोस्तों, welcome to my channel. तो दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि इस गाड़ी के अंदर आप कौन-कौन सी accessories लगवा सकते हैं और डीलर से आपको क्या मिलता है। तो दोस्तों इससे पहले मैं वीडियो शुरू करूं, मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने मेरा चैनल SUBSCRIBE नहीं कर रखा है वो मेरा चैनल SUBSCRIBE कर लीजिए और वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप लोगों को पता है ये जो गाड़ी है ये एक्सजेड वेरिएंट है, तो इसके अंदर आपको ज़्यादा कुछ accessories की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये गाड़ी फुल्ली फीचर्ड फुल्ली पैक्ड होके आती है, लेकिन फिर भी कुछ एक एसेंशियल accessories हैं जो कि आपको गाड़ी के अंदर लगवानी चाहिए और वो आप लगवा सकते हैं। डीलर से अभी आप ले सकते हैं, आप बाहर से भी ले सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि आपको बाहर से क्या लेना चाहिए। सबसे पहले एसेसरी मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आप बम्पर गार्ड लगवा सकते हैं, एक यहाँ पे लगता है, एक इस साइड लगता है और एक यहाँ पे पीछे और एक यहाँ पे पीछे। एक्चुअली ये एसेसरी कम, ये दिखावट ज़्यादा है क्योंकि उससे ज़्यादा कुछ फ़र्क पड़ेगा नहीं आपके बम्पर पे। खाली एक पट्टी सी लगा देते हैं चारों तरफ, चार पट्टियाँ, जिससे कि ये लगता है कि आपको एक थोड़ी सी सेंस आती है कि हाँ चलो मेरी गाड़ी पे बम्पर गार्ड लगा हुआ है, लेकिन उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कोई उससे कोई फ़ायदा नहीं है। दूसरा जो है यहाँ पे आई पॉप वगैरह के जो डोर गार्ड हैं वो आप लगवा सकते हैं। एक यहाँ पे लगता है, एक यहाँ पे लगता है और ऐसे ही सेम दोनों दरवाज़ों के दूसरी तरफ लगते हैं। तो ये भी एक दिखावटी एसेसरी है, इसका भी कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता। कहने को तो ये डोर गार्ड है लेकिन इनसे कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा आपके दरवाज़ों पे। आपके दरवाजे दीवार वगैरह से टकराएंगे टकराएंगे, वो आपके दरवाज़ों को बचा नहीं सकते। अगली जो एसेसरी है वो आप यहाँ पे रेन गार्ड लगवा सकते हैं। ये एक काम की एसेसरी है, चारों दरवाज़ों पे वो रेन गार्ड आपके लग सकते हैं। उससे क्या है कि जब भी बारिश वगैरह का पानी आता है और जब भी आप वाइपर वगैरह यूज़ करते हैं, जैसे यहाँ पे ये वाइपर आप यूज़ करेंगे, ये वाइपर यहाँ पे आके रुक जाएगा और जो भी स्क्रीन का पानी है वो सारा का सारा यहाँ से होते हुए और यहाँ पे आएगा। अगर आपने शीशा थोड़ा सा भी खोल रखा है तो वो पानी गाड़ी के अंदर आ सकता है, लेकिन अगर आपने यहाँ पे रेन गार्ड लगवा रखा है तो वो पानी फिर गाड़ी से दूर चला जाता है। तो ये काम की एसेसरी है, ये आप लगवा सकते हैं। अगली जो एसेसरी है दोस्तों वो गाड़ी के अंदर लगती है, जैसे कि ये मैट्स, ये जो मैट्स हैं, एक मैट यहाँ पे, एक मैट वहाँ पे और दोस्तों एक मैट ये आपका पीछे। तो गाड़ी लेते ही सबसे पहले आपको दो चीज़ें ज़रूर से ज़रूर चाहिए होती हैं, एक आपके मड फ्लैप्स और ये एक आपका मैट। क्योंकि कोई भी नई गाड़ी हो, चाहे वो बेस वेरिएंट हो चाहे वो टॉप वेरिएंट हो, उसके अंदर आपको कोई भी मैट या मड फ्लैप वगैरह लग के नहीं आता। तो जैसे ही आप गाड़ी आप लेंगे, गाड़ी आपको चला के लेके जानी है, आपको गाड़ी के अंदर बैठना पड़ेगा, गाड़ी का फ्लोर ऑब्वियस सी बात है गंदा होगा, तो आपको मैट वगैरह लगवा लेने चाहिए गाड़ी लेते ही।
तो अगली जो एसेसरी है दोस्तों वो है सीट कवर। सीट कवर हालांकि मैंने अभी तक नहीं लगवाए हैं। देखिए जैसे कि आपको दिख रहा है ये स्टॉक जो सीट्स हैं वही हैं। स्टॉक सीट्स के अंदर आपको थ्री डी एम्बोस्ड अपहोल्स्ट्री वगैरह ये सब मिलता है। देखने में काफ़ी अच्छी है, कुछ नहीं है, लेकिन फिर भी आपको सीट कवर आपको लगवा लेने चाहिए। सीट कवर दोस्तों मेरी राय है कि आप आफ्टर मार्केट ही लगवाएं, आप डीलर से ना लगवाएं। डीलर के पास सीट कवर आपको काफ़ी ज़्यादा महंगे मिलते हैं, आफ्टर मार्केट आपको वही seat cover half almost half price में मिल जाते हैं। एक और चीज़ है जो आप लगवा सकते हैं अगर आपके पास एक्स टी या एक्स जेड से लोअर वेरिएंट है, ये जो स्टीयरिंग है, स्टीयरिंग रैप जो है ये आप लगवा सकते हैं। इससे एक अच्छा प्रीमियम फील आता है, प्रीमियम लुक आता है। यहाँ पे मैं आप लोगों को सलाह दूंगा कि आप जो भी स्टीयरिंग रैप लगवाएं वो ऐसे स्टिचिंग वाला लगवाएं। वो एक गोल गोल जो आता है जो मतलब इसके ऊपर खाली फिट हो जाता है वो वाला ना लगवाएं। उससे क्या है कि उससे स्लिपेज जो स्टीयरिंग है, स्टीयरिंग स्लिपेज के चांस होते हैं। ये स्टिचिंग वाला जो है ये अच्छी पकड़ बना लेता है स्टीयरिंग के ऊपर, तो ये लगवाएं आप अगर आपको ये स्टीयरिंग रैप अगर आपको लगवाना है तो। कुछ लोग एक यहाँ पे एक लट्टू सा लगवा लेते हैं जिससे कि स्टीयरिंग को पकड़ के, जिससे कि उसको पकड़ के आप स्टीयरिंग को आप टर्न कर सकें। उसका कोई फ़ायदा नहीं होता, वो आपको नुकसान ही करेगा, कहीं ना कहीं पे वो आपको अड़ जाएगा, उससे आपको दिक्कत आएगी। उसको ना लगवाएं एसेसरी के नाम पे, वो बिल्कुल ही यूजलेस चीज़ है। यहाँ से आप इसको स्टीयरिंग को आप यहाँ से आराम से कंट्रोल कर सकते हैं, पावर स्टीयरिंग है, लाइट स्टीयरिंग है, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। वो ना लगवाएं आप, बेटर रहेगा आपके लिए, आपकी सेफ्टी के लिए। अगली जो एसेसरी है दोस्तों वो है मड फ्लैप्स। देखिए ये होते हैं मड फ्लैप्स, ये हर एक टायर के पीछे लगते हैं, चार लगते हैं ये, एक यहाँ पे है, एक यहाँ पे है, एक ये यहाँ पे है और एक ये यहाँ पे है। तो मड फ्लैप्स भी काफ़ी ज़रूरी हैं क्योंकि जब भी आपकी गाड़ी चलती है रोड पे किसी पानी में से या किसी कीचड़ में से निकलती है तो जो ये पहिए हैं, ये पहिए उस कीचड़ को पीछे की तरफ धकेलते हैं। हालांकि आपको यहाँ पे निशान दिख रहे होंगे, निशान यहाँ पे आते हैं, लेकिन अगर आप ये मड फ्लैप वगैरह नहीं लगवाएंगे तो ये निशान काफ़ी पीछे तक जाते हैं और मोस्ट प्रोबेबली आपको ये निशान यहाँ पे दरवाजे के ऊपर भी दिख जाएंगे। तो एक्सजेड और एक्सटी वेरिएंट के अंदर मुझे नहीं लगता कि इससे के अलावा आपको कोई और एसेसरी की ज़रूरत पड़ेगी। हालांकि कुछ जैसे सामने ग्रिल वगैरह क्रोम की लग जाती है, वो अगर आप चाहें तो आप लगवा सकते हैं, लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं है। गाड़ी पहले से ही इतनी खूबसूरत है, आपको ज़्यादा उसके अंदर ऐड ऑन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन फिर भी अगर आप चाहें तो जो सामने क्रोम जो ग्रिल है वो क्रोम की ग्रिल लग जाती है और कुछ नीचे यहाँ पे यहाँ पे क्रोम इंसर्ट लग जाता है आफ्टर मार्केट दोनों साइड, तो अगर आप चाहें तो वो लगवा सकते हैं, लेकिन उसकी कोई ज़रूरत नहीं पड़ती। गाड़ी वैसे काफ़ी अच्छी दिखती है। लेकिन अगर आपके पास दूसरी वेरिएंट्स हैं तो फिर आपको और ज़्यादा एसेसरी लगवानी पड़ सकती हैं, जैसे म्यूज़िक सिस्टम है, म्यूज़िक सिस्टम आप बाहर से भी लगवा सकते हैं, या आप गाड़ी लेते टाइम आप कोई भी कस्टमाइजेशन पैक आप ले सकते हैं। और स्पीकर वगैरह हैं, अगर आपको इन स्पीकर्स की जो परफॉर्मेंस है वो बढ़िया लगती है तो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं तो आप स्पीकर वगैरह चेंज करवा सकते हैं, वो टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन जो असेंशियल जो accessories हैं वो मैंने आपको बता दी हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि मैंने डीलर से क्या क्या लिया और आपको डीलर से क्या क्या मिल सकता है। डीलर से दोस्तों मैंने ये मैट लिया था, मतलब पूरा का पूरा सेट मैट का, एक ये, एक ये और एक पीछे। इसके अंदर बूट मैट नहीं आता और जो मड फ्लैप्स हैं, मड फ्लैप्स मैंने डीलर से लिए थे। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि ये दो चीज़ें आपको गाड़ी लेते ही लगवा लेनी चाहिए, इसके बिना गाड़ी चलाने का कोई फ़ायदा नहीं है। अंदर से गाड़ी आपकी गंदी हो जाएगी, बाहर से गाड़ी आपकी गंदी हो जाएगी। और सीट कवर आप बाहर से लगवा सकते हैं आफ्टर मार्केट, उसके लिए डीलर से लेने की ज़रूरत नहीं है, ये आप डीलर से ले सकते हैं। और ये जो मड फ्लैप्स, ये जो मैट्स और मड फ्लैप्स हैं, ये डीलर मेरे को तीन हज़ार पाँच सौ रुपये में कोट कर रहा था और इस पर मैंने थोड़ी सी बार्गेनिंग की, नेगोशिएशन की, और ये मेरे को टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड यानी पच्चीस सौ के आसपास ये मेरे को पड़ गए थे। अब ये जो मैट है ये यहाँ पे लाल क्यों है, इसके पीछे मैं आपको मैं बता देता हूँ कि ये ऐसा क्यों है। एक्चुअली डीलर से जो मेरे को मैट मिले थे वो सिर्फ ये जो जहाँ तक ये बाउंड्री दिख रही है सिर्फ यहीं तक थे। तो इसके अंदर क्या था कि वो जो एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन पैडल है वहाँ पे ये पूरा पूरा ओपन था, तो जो भी मतलब पैरों में जो भी रेत वगैरह या जो भी गंद वगैरह लगता था वो सारा सारा मैट के ऊपर आता था। ये मैट काफ़ी छोटा लगा मुझे, तो मैं मार्केट में गया, मार्केट से मैंने एक मैट ख़रीदा। मेरे को उस टाइम पे लाल रंग का मिला, हालांकि मैं काले रंग का मैट खरीदने गया था लेकिन नहीं मिला, लाल रंग का मैट मिला। उसको मैंने नीचे लगाया और मैंने उसको स्टिचिंग कर दी और मैंने उसको फिर ये जो डेड पैडल है, डेड पैडल को भी मैंने उससे कवर कर दिया। अब ये जो मैट है मेरा, देखिए दोस्तों, ये पूरा पूरा ऊपर तक जाता है और ये यहाँ तक ये पूरा का पूरा एरिया ये कवर कर रहा है। अब कोई दिक्कत नहीं है मुझे, इवन ये डेड पैडल जो है, डेड पैडल को भी कवर कर रहा है और यहाँ पे एक्सेलेरेटर पैडल जो है इसको भी पूरा पूरा कवर कर रहा है। मुझे किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं आ रही, ना ही क्लच यूज़ करने में, ना ही ब्रेक यूज़ करने में, ना ही एक्सेलेरेटर पैडल यूज़ करने में। बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रहा है। अब ये, ये थोड़ा सा मेरे को एक मतलब जुगाड़ आप कह सकते हैं, ये मेरे को जुगाड़ करना पड़ा इस मैट के अंदर। बाकी इसके अलावा मुझे इसके अंदर ज़्यादा कुछ नहीं करना पड़ा। और ये जो accessories हैं ये मेरे को डीलर से मिली। डीलर आपको फ्री में कुछ नहीं देगा, हालांकि अगर आपकी नेगोशिएशन पावर अच्छी है तो आप कोई बॉडी कवर या मैट्स, कई कई जगहों पे मैट्स भी मतलब डीलर ने फ्री में दिए हैं, वो आपके टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपके डीलर पे डिपेंड करता है। बॉडी कवर डीलर आपको फ्री में दे सकता है, वो सब डीलर पे डिपेंड करता है। गाड़ी के साथ फ्री में कुछ भी नहीं आता। मुझे गाड़ी के साथ फ्री में सिर्फ तीन चीज़ें मिली थी, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये टिश्यू पेपर, ये फर्स्ट एड किट और ये वेट वाइप्स, ये एज ए गिफ्ट मेरे को गाड़ी के अंदर मिली थी फ्री में। और ये परफ्यूम, लिक्विड परफ्यूम है गाड़ी के अंदर छिड़कने के लिए। सिर्फ ये चीज़ें मुझे एज ए गिफ्ट गाड़ी के साथ फ्री में मिली थी। इसके अलावा मुझे और कुछ फ्री में नहीं मिला। डीलर आपको कुछ भी फ्री में नहीं देगा, आपकी नेगोशिएशन के ऊपर डिपेंड करता है सब कुछ। अगर आप अच्छे से नेगोशिएट करते हैं तो डीलर क्या पता आपको ये मैट वगैरह आपको फ्री में दे दे, हालांकि इसकी पॉसिबिलिटी बहुत कम है। बाकी आपको गाड़ी का जो बॉडी कवर है, बॉडी कवर आपको फ्री में मिल सकता है, उसके लिए कोई आपको दिक्कत नहीं आएगी। हालांकि मैंने तो वो भी नहीं लिया। बॉडी कवर आपको ज़रूर से ज़रूर लेना चाहिए, डीलर आपको फ्री में दे तो बहुत ही बढ़िया है, लेकिन अगर डीलर आपको फ्री में ना दे तो भी आपको बॉडी कवर खरीद लेना चाहिए। अगर आपकी गाड़ी घर से बाहर खड़ी होती है, धूप वगैरह में खड़ी होती है तो, क्योंकि बॉडी कवर से आप जो भी पक्षियों की जो भी बीट वगैरह है उनसे आपकी गाड़ी का बचाव हो जाता है, धूल और धूप वगैरह से बचाव हो जाता है, जो कि गाड़ी के पेंट को ख़राब कर सकते हैं। तो दोस्तों ये कुछ असेंशियल accessories थी जो कि आपको अपनी गाड़ी के अंदर X T X Z variant अगर है तो वो आपको लगवानी चाहिए। अगर आपके पास लोअर वेरिएंट्स है तो फिर आप जो भी कस्टमाइजेशन पैक है या मार्केट में जो भी मतलब ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है उनके साथ आप जा सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।